हिसार कैमरी चर्च विवाद मामले को सुलचाने के लिए अंबाला स्थित बिलीवेर चर्च ओफ इंडिया के प्रदेश कार्याले में दोनों पक्षों की बैठक कॉंग्रेसी नेता प्रोफेसर संपत सिंग की अगवाई में हुई बैठक में पीरित पक्ष की तरफ से कई पाथरी और कैमरी गाओं के कई लोग मौचूद रहे यह बैठक करीब दो घंटे से ज्यादा चली बैठक में दोनों पक्षों ने अपनी बात चीच सामने रखी और लिखित समझोता किया जिसके बाद कैमरी चर्च विवाद थम गया वही बैठक के बाद जानकारी देते हुए प्रोफेसर संपत सिंग ने बताया कि चर्च विवाद सुलज किया है यह मुद्दा बिना किसी शर्ट के खत्म किया गया है उन्होंने बताया कि इस मामले में दर्च करवाई गई F.I.R. को कानूनी सला लेकर खत्म किया जाएगा साथ ही संपत सिंग ने कहा कि इस चर्च को बनाय जाने को लेकर किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी अगर वो इस बात को मान रहे हैं तो हम तो परमिस्वर की सेवक लोग है और जो हमारे प्रवियश्य मसी हैं वो भी एक शमा के लिए हमें बोलते हैं नहीं सरत कोई नहीं थी आपस में गल्त फहमी होगी थी कुछ सरारती ततों ने जो चर्च बनाई जा रही थी उसमें तोड़फोड की थी और आज गाम के इतने भी सजन पुर्श हैं एक ग्राम पंचायत होती है उसके रूप में आज क्रिशन सोसाइटी से यहां मिलने के लिए आए हैं और बड़े सुहार्द पूर्ण बातावन में सारी बाते हुई है खुल के अफस में दोनों समधाओं ने बैट करके समझोते कि जो बात निकल कर गया गिया है और उसी पे यह चर्चा की गई है और दोनों तरफ समझोता हुआ है हाँ हमारा राजी नामा जो आज हुआ है जो चर्च का पुरुष तोड़ दिया था कैमरी गाओं ही इस सार जिले में तो उसमें हमारी कंडिशन रखे गई है कि हमें कोई भी जो भी भायवन अपनी मर्जी से चर्च में आता है प्रार्थना में तो उसको रोका ना जाए खबरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हमनों के साथ बने रहे राद दिन